गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स अपन लोग लास्ट टर्म पर राजा राम मोहन रॉय के राजनीतिक विचारों को देख रहे थे और उसमें उनका राजनीतिक विचारों के अलावा उनका जो व्यक्तिगत परिचय था उसको अपन लोगों ने देखा था। और राजनीतिक विचारों में अपन जिस पॉइंट को डिस्कस कर चुके थे वो था वैयक्तिक एवं राष्ट्रीय स्वतंत्रता का प्रतिपादन। आज हम लोग जो विचार लेने जा रहे हैं उसमें सबसे पहला है प्रेस की स्वतंत्रता के संदर्भ में राजा राम मोहन रॉय के क्या विचार रहे। तो राजा राम मोहन रॉय उन लोगों में से हैं जो प्रेस की स्वतंत्रता का समर्थन करते हैं और स्पष्ट रूप से कहते थे कि व्यक्ति को लिखित अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनिवार्य रूप से प्राप्त होनी चाहिए। 1823 में जब ब्रिटिश सरकार के द्वारा समाचार पत्र निकालने पर प्रतिबंध लगाया गया था, तब राजा राम मोहन रॉय के द्वारा इसका बड़े ज़बरदस्त रूप में विरोध किया गया था और ब्रिटिश सर्वोच्च न्यायालय को इसकी लिखित शिकायत भेजी गई थी, याचिका भेजी गई थी और उसके बाद सपरिषद प्रिवी काउंसिल को इसकी शिकायत भेजी गई थी। राजा राम मोहन रॉय का ये कहना था कि स्वतंत्र प्रेस ने संसार के किसी भी भाग में क्रांति को जन्म नहीं दिया। मीन्स उनका ये मानना था कि प्रेस की स्वतंत्रता कभी भी सरकारों के लिए घातक नहीं हो सकती, बल्कि प्रेस की स्वतंत्रता पर जब भी प्रतिबंध लगाए जाते हैं, तब ही जनता का जो असंतोष है, जनता की जो निराशा है, जनता का जो गुस्सा है, वो चरम अवस्था पर पहुँच करके क्रांति को जन्म दे देता है। इसीलिए उनका ये तर्क था कि विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जिस समाज को प्राप्त नहीं होती है, वह समाज कभी भी उन्नति के रास्ते पर अग्रसर नहीं हो सकता। तो इसीलिए उनका ये इस बात के ऊपर एम्फेसिस था कि ब्रिटिश सरकार को भारत में समाचार पत्रों की स्वतंत्रता देनी चाहिए। हालाँकि समाचार पत्रों की स्वतंत्रता से अभिप्राय ये नहीं था कि सरकार को डराने का कार्य किया जाए, सरकार को गिराने का कार्य किया जाए या अपमानित करने का या सरकार के विरुद्ध किसी भी प्रकार से घृणा के प्रसार का कार्य किया जाए। उनका ये मानना था कि समाचार पत्र का जो उद्देश्य है वो जनता और शासक के बीच एक कड़ी के रूप में कार्य करना था। जनता और सरकार दोनों को ही उचित शिक्षा देने के लिए, उचित मार्ग निर्देशन देने के लिए समाचार पत्र का होना जरूरी है। समाचार पत्र पिछड़े हुए समाज को रोशनी देने का कार्य करते हैं और जो इग्नोरेंट रूलर होते हैं, जो अज्ञानी शासक होते हैं, उनको अपने कार्य के प्रति सचेत करने का कार्य करते हैं। Raja Rammohan Roy का एक कहना था कि इस सृष्टि पर, इस पृथ्वी पर कहीं पर भी कोई भी ऐसा शासक या शासन व्यवस्था नहीं हुई जहां पर नागरिकों को कोई शिकायत न रही हो। That means हर राजनीतिक व्यवस्था में, हर शासन व्यवस्था में उस सरकार से, शासन व्यवस्था से जनता को कुछ न कुछ शिकायत रहती ही है। नेक्स्ट जो कंसेप्ट हम लोग लेंगे वह है न्यायिक व्यवस्था के बारे में Raja Rammohan Roy के क्या विचार थे। तो यहाँ पर उस समय की जो न्यायिक व्यवस्था थी वो बहुत ही ज़्यादा भेदभाव मूलक थी, जातिगत आधार पर भेदभाव से परिपूर्ण थी। और इस पर हम लोग एक एग्जाम्पल लेंगे, वो ये है कि 1827 में एक जूरी अधिनियम पारित किया गया था और उसमें ये क्लॉज रखा गया था कि यदि किसी ईसाई के ऊपर अभियोग चलाया जाता है तो हिंदू और मुसलमान उस जूरी में नहीं बैठ सकेंगे। इस अधिनियम के विरोध में Raja Rammohan Roy ने याचिका तैयार करके ब्रिटिश पार्लियामेंट को सबमिट किया। न्यायिक व्यवस्था में उस समय जो कमियां थीं, Raja Rammohan Roy के द्वारा उन कमियों की तरफ ध्यान ब्रिटिश सरकार का आकृष्ट किया और उसमें क्या सुधार किए जाने चाहिए इसको ही उन्होंने सजेस्ट करने का कार्य किया। तो इसमें उनका जो सजेशन था सबसे पहला वो ये कि जो देश का न्यायालय है यूरोपियन लोगों के ऊपर भी उसका क्षेत्राधिकार होना चाहिए। मीन्स जो इंडियन कोर्ट्स हैं उन इंडियन कोर्ट्स का यूरोपियन लोगों के ऊपर भी ज्यूरिसडिक्शन होना चाहिए। जूरी प्रथा को बनाए रखा जाए, उसे अपनाया जाए, न्यायिक और प्रशासनिक पदों का पृथक्करण किया जाए, विधि का संहिताकरण किया जाए और विधि निर्माण में जनता के परामर्श को तवज्जो दी जानी चाहिए। इसके साथ ही साथ कोर्ट्स की जो प्रोसीडिंग्स हैं, जो निर्णय हैं, कार्यवाहियों की जो रिपोर्ट है, उनको सार्वजनिक समाचार पत्रों में प्रकाशित किए जाने की व्यवस्था होनी चाहिए। और इन सब के अलावा इंडियन पेनल कोड भी तैयार किया जाना चाहिए, जिसमें जो कमियां हमारे यहाँ पर हैं उनको दुरुस्त किया जा सके और उसके अनुसार न्यायिक व्यवस्था का संपादन किया जा सके। नेक्स्ट हम लोग लेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में Raja Rammohan Roy के क्या विचार रहे।
तो राजा राम मोहन रॉय के द्वारा जो प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार के लिए जो सजेशन दिए गए ब्रिटिश सरकार को, उनमें सबसे पहला था कि देशी लोक सेना की स्थापना की जानी चाहिए और भारतीयों को ज़्यादा से ज़्यादा उच्च पदों के ऊपर नौकरियाँ दिया जाए और ज़्यादा नौकरियाँ दी जाएँ। रैयत की दशा में सुधार के लिए, उनकी रक्षा के लिए कानूनों का निर्माण किया जाए और स्थायी भूमि प्रबंध की व्यवस्था की जानी चाहिए। इस संदर्भ में हम डॉक्टर वीपी वर्मा का कोटेशन ले सकते हैं। उनका ये कहना था कि राजा राम मोहन रॉय भारतीय रैयतबाड़ी, कृषि प्रधान तथा देहाती आधार को अक्षुण्ण रखने के पक्ष में थे। यहाँ उनका एक सजेशन था कि यदि ब्रिटिश सरकार भारतवासियों का सपोर्ट चाहती है, भारतीयों की आस्था को चाहती है, भारतीयों को अपने प्रति लॉयल बनाना चाहती है, तो उसे भारतीयों की योग्यता के अनुसार, उनकी शिक्षा के अनुसार उन्हें महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्तियाँ देनी पड़ेंगी और उनकी योग्यता के अनुसार उन्हें राष्ट्रीय सम्मान भी देना पड़ेगा। नेक्स्ट हम जो लेंगे वो ये कि राजा राम मोहन रॉय के द्वारा तत्कालीन समाज में जो कुरीतियाँ विद्यमान थीं, उन तत्कालीन समाज में विद्यमान कुरीतियों को हटाने के लिए ब्रिटिश सरकार के साथ मिलकर के उन्होंने ढेरों कदम उठाए और उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो कदम था वो था सती प्रथा निषेध कानून। इसी प्रकार से स्त्री शिक्षा, स्त्री पुरुषों की समानता, नारी उद्धार और इन सब की तरफ उन्होंने ब्रिटिश सरकार का न केवल ध्यान आकृष्ट किया बल्कि उनके उत्थान के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कदम उठाने का कार्य भी किया। लास्ट जो हम लोग लेंगे वो ये है कि मानवतावाद और विश्व बंधुत्व के प्रति राजा राम मोहन रॉय के क्या विचार रहे। तो इसमें हम कह सकते हैं कि राजा राम मोहन रॉय विश्व नागरिकता की अवधारणा के प्रतिपादक थे और विश्व बंधुत्व की धारणा का समर्थन करते थे। यहाँ उनका ये मानना था कि एक ऐसे अंतर्राष्ट्रीय समाज का निर्माण किया जाए, एक ऐसे विश्व संगठन का गठन किया जाए जिसमें कि दो राष्ट्रों के बीच यदि किसी प्रकार का विवाद होता है तो पंच फैसले के द्वारा उसका निपटारा किया जा सके। तो यहाँ पर राजा राम मोहन रॉय एक समन्वयवादी विचारधारा, उदार विचारधारा के हमें विचारक दिखाई देते हैं, जिन्होंने समष्टि और व्यक्ति, ईश्वर और मनुष्य, मानवता और राष्ट्रीयता, समुदायवाद और व्यक्तिवाद के बीच में एक अनिवार्य तादात्म्य उनको स्थापित किया और ये उनके राजनीतिक चिंतन का एक महत्वपूर्ण तत्व हमें देखने को मिलता है। बाकी हम लोग कर लेंगे। Thank you.